हाथी और बक्री की कहानी Elephant and Goat Story in Hindi एक जंगल में एक हाथी और एक बक्री रहते थे दोनों बहुत पक्के दोस्त थे दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलाश करते और साथ में ही खाते थे एक दिन दोनों खाने की तलाश में अपने जंगल से बहुत दूर निकल गए वहाँ उन्हें एक तालाब दिखाई दिया उसी तालाब के किनारे एक बेर का पेड था बेर का पेड देखकर हाथी और बक्री बहुत खुश हुए वह दोनों बेर के पेड के पास गए फिर हाथी ने अपनी सून से बेर के पेड को जोर से हिलाया और जमीन पर धेर सारे पके हुए बेर गिरने लगे बक्री जल्दी जल्दी गिरे हुए बेरों को इक्ठा करने लगी सयोगवश उसी बेर के पेड़ पर एक चिडिया का घोसला भी था जिसमें चिडिया का एक बच्चा सो रहा था और चिडिया दाने की खोज में कहीं गई हुई थी बेर का पेड़ जोर से हिलाने के कारण चिडिया का बच्चा घुसले से बाहर तालाब में गिर पड़ा और डूबने लगा चिडिया के बच्चे को डूबता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बकरी तालाब में कूद गई लेकिन बकरी को तैरना नहीं आता था इस वज़े से वह भी तालाब में डूबने लगी बकरी को डूबता हुआ देखकर हाथी भी तालाब में कूद गया और उसने चिडिया के बच्चे और बकरी दोनों को डूबने से बचा लिया इतने में चिडिया भी वहाँ पर आ गई थी और वहाँ अपने बच्चे को सही स्लामत देख कर बहुत खुश हुई उसने हाथी और बकरी को इसी तालाब और बेर के पेड के पास रहने के लिए कहा तब से हाथी और बक्री भी चिडिया के साथ उस बेर के पेड के नीचे रहने लगे कुछ ही दिनों में चिडिया का बच्चा बड़ा हो गया चिडिया अपने बच्चे के साथ जंगल में घूंग कर आती थी और हाथी और बकरी को जंगल में किस पेड़ पर फल लगे हैं इसकी जानकारी देती थी इस तरह हाथी, बकरी और चिडिया मजे में रहते और खाते पीते थे कहानी से सीख हमें किसी का बुरा नहीं करना चाहिए अगर हमारी गलती से किसी को परेशानी होती है तो उस गलती को सुधाना चाहिए और मनमुटाफ दूर करते हुए एक दूसरे की मदद करनी चाहिए